Hi guys, welcome to Guidely. कैसे हैं आप लोग? I hope so अच्छे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। हम लोग आज हम लोग certain number of boxes का मेंस लेवल का क्वेश्चन करेंगे, जो कि आपके क्लर्क मेंस के लिए है। आर आर बी clerk mains ले सकते हो, पीओ मेंस में भी आ सकता है, आर आर बी पीओ मेंस में, लेकिन और एक फ्लोर एंड फ्लैट का बेस्ड का कंसेप्ट है, ठीक है ना। फ्लोर एंड फ्लैट में आपका एक थोड़ा सा वैकेंट को भी लेके कंसिडरेशन चलेगा। तो कंसेप्चुअल क्वेश्चन हैं, सब अच्छे क्वेश्चन हैं, आपको मजा आएगा सॉल्व करने में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, चलिए पढ़िए। Certain number of boxes are arranged in the uh, order from north to south, या फिर साउथ टू नॉर्थ बोलता तब भी हम वर्टिकली करते हैं, है ना। चलिए, box contain specific number and painted in different colour. ध्यान दीजिए, डिफरेंट कलर में पेंट हुए हैं boxes. The box which has number twelve is placed second from the bottom, मतलब भाई बॉटम से सेकंड नंबर पे जो बारह नंबर वाला है वो रखा है। Green colour box is immediately below the box which has thirty six. कह रहा है ठीक है थर्टी सिक्स है, थर्टी सिक्स के इमीडिएटली बिलो कौन सा बॉक्स आ जाएगा? ग्रीन कलर बॉक्स आ जाएगा, ग्रीन कलर बॉक्स आ जाएगा। Box J is placed four boxes above box I. I I से फोर बॉक्सेस अबव मतलब एक बॉक्स, दो बॉक्स, तीन बॉक्स करके जे, ठीक है। I which is in white colour, I which is in white colour, I जिसको मैंने व्हाइट कलर दे दिया, ठीक है। Red colour box is immediately to box I. कहने का इन शॉर्ट ये हो जाएगा कि रेड और आई बॉक्स एक दूसरे के इमीडिएट नेबर है, ठीक है ना। आगे देखिए, box M is placed below box pink box, मतलब एम जो बॉक्स है वो कहीं ना कहीं बिलो है पिंक बॉक्स के, पिंक के बिलो है कहीं ना कहीं M. Box M is placed below of pink box, ठीक है। एम uh, जो बॉक्स है कहीं ना कहीं पिंक बॉक्स के नीचे है, और कितना नीचे नहीं बताया गया अभी। Two boxes are between red colour box and the box S. अच्छा, red colour box, one box, two box और ये रहा एस। तो रेड और एस, रेड कलर बॉक्स और एस के बीच में दो बॉक्सेस हैं। अच्छा, three boxes are between box J and the box which is of yellow colour. क्या कह रहा? तीन boxes are between box J and the box which is of yellow colour. तो मैं ऐसे करता हूं कि जे यहां लिखता हूं, वन बॉक्स, टू बॉक्स, तीन बॉक्स करके येलो को मैंने यहां लिख दिया, ठीक है, J and yellow colour. Box B is placed immediately below the yellow coloured box, तो येलो कलर के नीचे इमीडिएटली बिलो, तो यही वाला केस बनेगा ना बी, यस और नो? अरे भाई येलो वाले के कह रहा कि येलो वाले के इमीडिएटली बिलो मेरा बी वाला आएगा, और बी और जे के बीच में कितने बॉक्सेस हो गए, एक दो, एक सेकेंड, ये दोनों बॉक्स। अच्छा एक और बात सुन लो, कंफ्यूजन हो जाएगी अगर यहां से किया ऐसे तो। येलो और जे तो मैंने बिल्कुल परफेक्ट बनाया है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है दोस्त, लेकिन यहां पे एक ये है कि येलो वाले के नीचे अगर हमने, सुनो मैं गलती बताता हूं कि गलती क्या करोगे, सुनो मेरी बात ध्यान से। अगर मैंने येलो के ठीक नीचे ऐसे कर दिया तो ये बात कैसे पता चल गई कि हमारे जो येलो है वो नीचे ही आएगा, क्योंकि जे और येलो के बीच में तो हमें कुछ भी नहीं मालूम है। समझ रहे हो इस बात को? जे एंड येलो के बारे में तो हमें कुछ भी नहीं, कौन ऊपर है कौन नीचे है। और अगर मैंने येलो के ठीक नीचे मैंने अगर बी लिख दिया होता तब हम क्या करते, बाय डिफॉल्ट मेरा दिमाग करता कि ठीक है बी और जे के बीच में अगर कोई जैसे लाइन लिखी है यहाँ पे कि the boxes between B and J is same as the number of boxes between I and Q, तो अगर हम देखते हैं ऐसे कि अरे बी और जे के बीच में तो एक दो तीन चार बॉक्सेस, तो आई और क्यू के भी बीच में चार बॉक्सेस हो जाते हैं। समझ रहे हो बातों को? यहाँ पे तो यहाँ पे कंडीशन बिगड़ जाती दोस्त मेरे, यहाँ पे कंडीशन बिगड़ जाती। तो मैं क्या कर रहा हूं अब थोड़ा सोचता हूं और आगे बढ़ता हूं कि बोला है कि the box between B and J, मैं एक बार देख लूं कहीं कुछ छुप तो नहीं रहा है, एक सेकेंड रुक जाऊं, कुछ नहीं छुप रहा है। तो मैं एक काम करता हूं, कह रहा है कि बॉक्स जो बी और जे के बीच में है उतने ही बॉक्स आई और क्यू के बीच में है, और कह रहा कि आई और सॉरी कह रहा जे और क्यू हमारे इमीडिएट नेबर नहीं होने चाहिए। देखो box Q and J are not adjacent to each other, the box J has square number and box Q has double the number between box J and Q. Between box E and M uh, is double the box between B and J. Okay, the box which is of pink color is placed three boxes above box E and adjacent to box B. Box S is placed below box M. तो M के नीचे कहीं ना कहीं बॉक्स S है, यही तो कह रहा है, कहीं कट तो नहीं रहा है कुछ, नहीं कुछ नहीं कट रहा है, ठीक है ना, ध्यान देना पड़ता है ना। Not more than one box is placed above box B. Oh my god, oh my god, clearly last line ने बता दिया हमें कि हमें कंसेप्ट क्या लेना है। दोस्त मेरे कंसेप्ट क्या लेना है ये बात बता दी, क्या है कि not more than one box is placed above box B, और यहां पे अगर हम ये वाली सिचुएशन को लेते तो बी के अबव तो मोर देन वन हो गया बॉक्स, इसका मतलब ये हो गया कि जे नीचे आएगा येलो ऊपर जाएगा। मैं इसको इस तरीके से करेक्ट कर देता हूं, समझ में आ गया ना, येलो ये आएगा, वन टू थ्री करके जे ये येलो के नीचे बी था तो बी मैंने यहां लिख दिया। अब बताओ, अब बताओ अभी सही है। अब बी के अबव एक ही बॉक्स आना था बस, और एक ही बॉक्स आएगा ही क्योंकि not more than one box बोल दिया है। तो ये वाली कंडीशन मैं हटा रहा हूं और अब मैं देखता हूं कि बी और जे के बीच में कितने बॉक्सेस हैं। बी और जे के बीच में तो दो बॉक्सेस हैं सर, तो आई और क्यू में भी दो बॉक्सेस होंगे और क्यू और जे बगल में नहीं, तो आइए एक दो करके अगर हम यहाँ पे क्यू लिखते हैं तो जे और क्यू बगल में हो जाएंगे, तो मतलब वो नीचे होगा ना कहीं ना कहीं। तो इस तरीके से बनाते हैं। चलो मैंने जे को लिखा वन बॉक्स, टू बॉक्स और ये रहा थ्री बॉक्स और ये रहा चार आई, जिसको मैंने दिया वाइट। बहुत अच्छा क्वेश्चन था भाई, मजा आ जाएगा। आई आई के बाद आपको देखने को मिलेगा दो बॉक्स नीचे देने पड़ेंगे और फिर क्यू देना पड़ेगा, बराबर है यहाँ पे। अभी जे ये है तो जे एक दो तीन चार, जे के ऊपर चार बॉक्स देने पड़ेंगे। एक बार ये वाला बॉक्स खाली, ये खाली, फिर बी और फिर ये वाला बॉक्स जिसके पास येलो कलर है, येलो कलर, बराबर, ठीक। अब कुछ लाइनें कह रही थी उनको पकड़ते हैं। The box J has square number, box Q has double the number of boxes between J and Q. तो जे एंड क्यू, जे ये है और हम्म, एक सेकेंड कुछ मिस्टेक कर दिया है क्या? जे ये है क्यू, तो एक दो तीन चार पाँच छः, जे और क्यू के बीच में छह बॉक्स हैं तो छह का डबल बारह होता है और बारह तो ऑलरेडी मेरे पास है, तो क्यू के पास बारह हो जाएगा। और ये बारह वाला बॉटम से बॉटम से सेकंड नंबर पे था, मतलब एक बॉक्स और ऐड हो जाएगा। इस बॉक्स की भी आप कोई नीड नहीं, मतलब तुमने जो जितने नंबर ऑफ बॉक्सेस थे वो तुमने फिक्स कर दिए, क्योंकि ऊपर से बता दिया गया था कि not more than one box above भी कर दिया, नीचे से बताया था सेकंड से बॉट मतलब बॉटम से सेकंड नंबर पे बारह वाला था, कर दिया। ये नंबर ऑफ बॉक्सेस आपके आने चाहिए। अब बाकी की कंडीशंस जो है उनको फिक्स करेंगे, ठीक है ना। बाकी की कंडीशन को जे और आई वाली हो चुकी है तो हटा दो यार, कोई दिक्कत नहीं है, हटा दो। जे और क्यू भी हटा दो, बी और जे वाली भी हो ही गई है कंडीशन, हटा दो। अच्छा ये बात बोलो, स्क्वायर नंबर बोला था ना किसके पास, box J has square number, और स्क्वायर नंबर किसका है thirty six, six six thirty six, तो थर्टी सिक्स आपका ये हो जाएगा। थर्टी सिक्स के नीचे आपके पास ये वाला बॉक्स क्या हो जाएगा, ग्रीन कलर का बॉक्स हो जाएगा, ग्रीन कलर बॉक्स। ओके, तो ये वाली भी कंडीशन मेरी फुलफिल हो गई है। अच्छा अब आगे देखते हैं और क्या, येलो और बी वाली भी मेरी हो गई है, ये भी हटा दो। अच्छा अब बाकी की कंडीशन ये बोली गई है हमसे भाई मेरे, आ, और देखते हैं और क्या बोली गई थी। Box E and M is double the box between box B and J. Okay, Double the box between box B and J, B कहाँ है और जे किधर है, जे ये है, बी ये है, तो डबल मतलब बी और जे के बीच में डबल मतलब हो जाएगा दो दूनी चार, तो ई और एम के बीच में चार बॉक्सेस होंगे ऑफ कोर्स। अच्छा, the box which is of pink colour is placed three boxes above box E, E से three boxes above box pink colour होगा, मतलब एक बॉक्स दो बॉक्स करके पिंक हो जाएगा। अच्छा, और पिंक के नीचे ही एम आना है और एम के नीचे ही एस आना है, आई और रेड बराबर होने हैं। तो यार हमें कुछ लग रहा है कि क्या कर सकते हैं, देखते हैं। आ, कलर चेंज करते हैं सबसे पहले, तो देखते हैं कनेक्शन देखते हैं। Box E and M is double the, तो ई और एम, तो ई और एम के बीच में मुझे अगर हम एम को फिक्स करते हैं, बट अगर ई को फिक्स करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा मुझे लगता है, है ना। चलो let me check किस पॉइंट को उठाया जाए, देखने दो थोड़ा सा, थोड़ा सा अब ऑब्जर्वेशन करना है कि किस पॉइंट को उठाया जाए। अगर मैं देखता हूँ, मुझे पॉसिबिलिटी लेनी पड़ेगी ना आई और रेड, तो हमने सोचा चलो ठीक है एक काम करते हैं, सुनो आ, कोई केस दिख नहीं रहा है तो एक काम करते हैं, सुनो आई ये है, आई और रेड हमें बगल बगल में लिखने थे, तो आई यहाँ रखा मैंने, रेड को मैंने यहाँ रखा ऊपर, अभी नीचे नहीं लिखा, अभी हमने ऊपर लिखा है आई और रेड, आई और रेड, ये रहा रेड। रेड और एस के बीच में, रेड और एस के बीच में दो बॉक्स, एक दो करके एस तो लिख नहीं सकते हो, एक दो करके तुमने एस को यहां लिखा, सर एस को ये लिख दिया रेड और एस के बीच में दो बॉक्स, पर आ, बात ये बोली थी कि एस ठीक है, हमने कोई दिक्कत नहीं है यार, हमने ये भी कर दिया एस यहाँ पे, और क्या बात बोल सकते हैं। अच्छा एस और रेड भी मेरा हो गया, और एस से ऊपर कहीं ना कहीं एम हो सकता है, फिर पिंक हो सकता है। ओके, ई और एम, यार हमें ई और एम के बारे में भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मालूम है, ऐसे नहीं करते हैं, ऐसे करेंगे तो फंस जाएंगे, जो कुछ देखना पड़ेगा। बॉक्स एम is placed, अच्छा और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है क्या यार ई के related? Box between E and M is double, तो हमें ई के बारे में the box which is pink colour is three boxes above box E, E के बारे में ये बोला गया है। अच्छा हम्म तो क्या कर सकते हैं, ई को कहाँ फिक्स कर सकते हैं और पिंक को कहाँ कर सकते हैं, क्योंकि केसेस काफ़ी आएंगे, रुक जाओ सोचने दो। अगर हमने ई और पिंक वाला उठाया कि ई के बॉक्सेस अबव, तो ग्रीन कलर ये है, तो बॉक्स जे, एक बार देखिए कुछ information. Green colour box is immediately, अच्छा box J is above I which is of white colour box, red colour is immediately box to I, box M is placed below the box pink, two boxes are red हो गया, three boxes are placed between box J and which is of yellow colour, box B is placed immediately below yellow, ये भी डन है। The box between box B and J is same as I and Q, ये भी डन ही कर दिया। Q and J are not immediate adjacent to each other, ये भी हमने डन कर ही दिया है। The box J has square the number, J के पास मतलब थर्टी सिक्स थर्टी सिक्स के इमीडिएटली बिलो मैंने ग्रीन को डाल दिया है। अच्छा box between box J and Q बराबर है, ठीक है। Box between E and M is double the box between B and J, तो हमें ई और एम के बीच में चार बॉक्स भी तो लिखने हैं, तो भैया एम कहाँ कहाँ जा सकता है ये भी तो मैटर करता है। चलो box S is placed below box M, box S is placed below box M, ओहो ये तो box M, the box which is of pink colour is three boxes above box E and लग, ओहो ये लाइन देखो, the box which is of pink colour is placed three boxes above box E and and लगाया गया है, एंड लगाया गया, यही लाइन थी, and adjacent to box B. ये भगवान एक सिंपल सी लाइन थी, इसको छोड़ रहा था। पिंक और बी एक दूसरे के एडजेसेंट हैं <laughs> तो पिंक कंफर्म है, यहां आ गया ना, हो गया क्वेश्चन यार। मैं वहीं कहूं कहीं तो कुछ दिक्कत है, बी ये है फिक्स कर चुके हो तो पिंक यहां होगा ना, एक लाइन की वजह से ना दिमाग खराब हो रहा था। पिंक ये रखा, ई को फिक्स करो, एक दो करके हंड्रेड परसेंट ई हो जाएगा ग्रीन बराबर। ई को लिखते ही ई और एम के बीच में चार बॉक्स, ऊपर तो लिख नहीं सकते क्योंकि एम के नीचे देखो, ऊपर क्यों नहीं लिखेंगे, देखो ई ये है तो एक दो तीन चार करके ये एम कभी नहीं हो सकता, ऊपर हमको पिंक को लिखना है ना, पिंक के नीचे एम है, पिंक के ऊपर एम नहीं है, तो नीचे एम को लिखो, एक दो तीन चार करके एम, और एम के नीचे मुझे एस को लिखना है, एस ये हो जाएगा। अब बताओ कौन सा पॉइंट रह रहा है, यस रेड वाला रह रहा है ना, तो दो का गैप दो, एक दो करके ये लो रेड कलर, ये लो रेड कलर, हो गया क्वेश्चन सॉल्व। छोटा सा एक पॉइंट था, ये एंड मिस कर रहा था मैं, बट वही है कि एग्जाम के प्रेशर में ऐसी ऐसी छोटी छोटी पॉइंट्स ना छूट जाते हैं, पर कोई दिक्कत नहीं। अगला सवाल भी बहुत मजेदार है। चलिए इस क्वेश्चन के ऊपर कुछ क्वेश्चंस हैं, इन पे क्या कहता है क्वेश्चन कि how many boxes between E and the box which has twelve. तो देखिए ट्वेल्व, एक दो तीन चार पांच, पांच बॉक्स है, पांच, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। How many boxes are placed between box I How many boxes are placed below box I, that is four boxes. If box G is placed immediate above box J, रखो जरा, ये कंडीशन वाला है क्वेश्चन है ना। J, J के इमीडिएटली अबव मैंने बॉक्स G को लिख दिया जैसा इसने बोला, box G is placed immediately above box J. Then how many box are placed between box G and the box in the red colour, G and the red colour. तो एक दो तीन चार पाँच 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 पाँच, option number C. Number of box between box I and box S, number of box between I and S is same as number of box between E and I and S के बीच में I ये है और S ये, तो एक दो तीन, एक दो तीन बॉक्स हैं। तो E से रिस्पेक्ट में देखो आ, एक दो तीन, E and B, एक दो तीन, हाँ E and B यहाँ पे आएगा आपका that is B, पर ऑप्शन में नहीं है, none of these, none of these आएगा भाई। How many box are placed in the above arrangement, that is thirteen arrange boxes है। I hope so clear होगा। अगला सवाल देखते हैं।
सो, अगला सवाल ये रहा आपके सामने, ये रहा, ठीक है ना। देखिए फ्लोर एंड फ्लैट का है। देखिए पहले स्ट्रक्चर पढ़ लेते हैं, है ना, बहुत बार आराम से पढ़ना स्ट्रक्चर, बस एक बार स्ट्रक्चर तो ऑलरेडी मैंने बना रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। कहता है नाइन पर्सन हैं आपके सामने, सेवन फ्लोर में, each floor contain two flat, flat number one and flat two, which is right of flat one. Bottommost floor is number one and the floor above one is number two. Okay, and so on till the topmost floor number seven. ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत। There are vacant flat in the building, floor नहीं है, vacant यहाँ पे flat है, है। Not more than one person live in the each flat of a floor. Two floors are between I and H. अब यहां से पॉइंट शुरू होता है, देखिए यहां से पॉइंट शुरू होता है, तो मैं एक बार काम करता हूं, पहले तो नंबरिंग कर दूं, है ना, सात छह पांच चार तीन दो और एक। ओके, आगे देखिए क्या क्या है, two floors are between I and H, दो फ्लोर है between I and H. H live in odd number flat, odd number flat मतलब एक ही ऑड है, that is one, first flat में ही आना है। इवन नंबर फ्लोर तो छह चार और दो। बट ये बात बोली गई कि I live at one of the floor above H, तो मतलब कभी भी छठे नंबर पे तो आएगा नहीं, वरना ऊपर हम आई को नहीं लिख पाएंगे, क्योंकि ये बोला गया है कि H live odd number flat of even number floor and I live at one of the floor above H, और टू फ्लोर बिटवीन है I and H के, तो हम नहीं लिख पाएंगे। तो एच को मतलब हम चौथे नंबर पे या फिर दूसरे नंबर पे रख के देखेंगे। तो हमने सबसे पहले एच को यहां रखा, ठीक है। अब उसके बाद वैसे कह रहा है कि वन फ्लोर टू फ्लोर करके आई या तो ये होगा, आई या तो ये होगा, तो हमें दोनों जगह रख के देखना पड़ेगा। तो हम दोनों जगह रख के देखते हैं। सबसे पहले मैंने आई को यहां रखा, ठीक है। अगर यहाँ गलत हो गया तो हम आई को यहाँ रख के देखेंगे। कह रहा B lives immediately below I and flat number of both are same, three floors between A and E and the flat number both are also same and A lives immediately below D and the flat of both are not same. तो I, I के immediately below D लिख दिया, D के immediately below A लिख देंगे, बट फ्लैट सेम नहीं होना चाहिए तो यहाँ लिख देंगे A और फिर E को लिख देंगे एक दो तीन करके E को मैंने यहाँ लिख देना है। आगे कहता है C lives immediately above B but the flat number are not same and only C and B in their respective floor। मतलब C और B के साथ, C के साथ अगर C number flat one में है तो उसके अंदर एक वैकेंट होगा और उसके C के कब है B के इमीडिएटली ऊपर है तो B आपका इस वाले फ्लैट में आ जाएगा और ये एक ये कंडीशन बननी चाहिए। और अगर आपका फ्लैट नंबर वन खाली है, C यहाँ फ्लैट नंबर टू में है तो B आपका फ्लैट नंबर वन में आ जाएगा और फ्लैट नंबर टू में आपका ब्लैंक हो जाएगा। ये कंडीशन को बैठानी पड़ेगी। क्या ये सिचुएशन, क्या ये सिनारियो क्या मैं ऊपर लिख पाऊंगा? नहीं लिख पाऊंगा, बिल्कुल गलत है। कोई भी जगह ऐसी नहीं बनेगी जहां मैं ये सिनेरियो को फिक्स कर पाऊं। इसका मतलब मैंने आई को गलत बैठा हुआ है तो सर I को हटा दो, आई को यहां रख के देख लो। अगर आई को यहां रखा, डी को यहां रखेंगे, डी के नीचे ए को रखेंगे, यहाँ पे एक दो तीन करके ई को। अगेन बताओ मुझको क्या मैं लिख पा रहा हूं? जवाब रहेगा नहीं सर, नहीं लिख पाए। इसका मतलब मैंने एच को गलत लिखा। अगर एच को गलत लिखा है तो एच को मैं यहां लिखूंगा। अब ऊपर ही मुझे आई को लिखना है, या तो आई ये होगा या तो आई ये होगा। अब सुनो, आई को सबसे पहले मैंने यहां रख के देखा, आई के नीचे डी को मैंने यहां रखा और डी के इमीडिएटली बिलो ए है तो ए को मैंने यहां लिख के देखा, सेम फ्लैट नहीं था। ए और ई को फिर मैंने यहां लिखा, ए और ई में सेम फ्लैट है। अच्छा आगे देखिए क्या बोलता है कि आ, ये वाली कंडीशन को तो बी अगर मैं यहां लिखूंगा तो ये बोला है कि आ, आपका G flat is two flat above B flat, तो बी फ्लैट के टू फ्लैट अबव मतलब गैप तो एक फ्लैट का देना पड़ेगा जी, और सेम फ्लैट होगा क्योंकि फ्लैट फ्लैट की बात हो रही है, तो बी यहां लिख के कोई फायदा नहीं है ना, एक का गैप देखिए हम जी नहीं लिख पाएंगे, तो इसका मतलब बी मैं यहां लिखूंगा, तो जी मैं ए का गैप देखिए जी को यहां लिखूंगा और बी यहां लिखूंगा तो सी यहां लिखूंगा, ये खाली ये खाली। ऑफ कोर्स अगर two floor are between F and G and F flat is north west of G is flat, तो जी के रिस्पेक्ट से अगर हम एफ को देखें तो एफ इस तरीके से होना चाहिए था। अच्छा two floor are between F and G, G ये है तो वन फ्लोर टू फ्लोर करके हमको एफ को यहाँ लिखना पड़ेगा ना, यहाँ तो हम नहीं लिख सकते, ऑलरेडी I है तो ये केस गलत हो जाएगा। और तो और जी से नॉर्थ वेस्ट में एफ बोला था, जी के नॉर्थ में थोड़ी ना बोला था, केस गलत हो गया। इसका मतलब कि मेरा ये चीज बिल्कुल गलत हो जाएगी, हटा दो।
आई यहां नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट I ये होगा, मैक्स टू मैक्स तीन मिनट यार, मैक्स टू मैक्स तीन मिनट, बट जिनके लिए नया क्वेश्चन है ये उनको टाइम लगेगा। आई ये हुआ, डी ये हुआ, डी के नीचे ए ये हो जाएगा, ए के साथ ई नीचे ये हो जाएगा। अब अगेन बी यहां हो नहीं सकता क्योंकि जी नहीं लिख पाएंगे, तो बी कंफर्म यहां हो जाएगा, जी कंफर्म यहां हो जाएगा, बी के साथ साथ आपका देखा जाए यहाँ पे तो सी ये हो जाएगा, ये खाली, ये खाली, अच्छा वन फ्लोर टू फ्लोर करके एफ ये खाली, और एफ से नॉर्थ वेस्ट में ही जी आ रहा है, सॉरी जी से नॉर्थ वेस्ट में ही एफ आ रहा है, तो बिल्कुल बन रहा है ये खाली, ये खाली, ये आपका फाइनल अरेंजमेंट है। मैक्स टू मैक्स तीन मिनट गाइस, इससे ज्यादा नहीं, ठीक है ना। चलिए इसके ऊपर सवाल है, इनको मैं हटा दूं सबसे पहले तो, है ना। आ, चलो इनके ऊपर सवाल है ऑलरेडी, ठीक है, आप आंसर देख सकते हैं यहाँ पे। Who among the following live two floor above G, तो जी से टू फ्लोर अबव मतलब जी ये है तो टू फ्लोर अबव मतलब एक फ्लोर का गैप देखिए, एक फ्लोर का गैप देखिए डी आएगा, तो मेरा आपके सामने डी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। I hope so answer आपके सारे मैच कर जाएंगे ये जो पांच क्वेश्चंस थे। तो इसी तरीके से छोटे छोटे क्वेश्चंस आते हैं आपके मेंस के एग्जाम में, दो मार्क्स तीन मार्क्स के। तो अच्छा लगा हो सेशन तो जरूर लाइक करिएगा सेशन को, और मैंने रिकॉर्डेड इसलिए रखा है ताकि मैं कम समय में ज्यादा से ज्यादा आपको कंटेंट दे पाऊं, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं फिर अगले सेशन में मेंस की क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye guys, thank you.